वंदे भारत ट्रेन यानि आत्मनिर्भर और विकसित होते भारत की पहचान वंदे भारत ट्रेन यानि तेज और आराम दायक सफर का माध्यम प्रधान मंत्री श्रीनरिंद्र मोधीजी के नित्रतों में भारत आज तेज गती से आत्मनिर्भर बनने की दिशा में अग्रसर है आधुनिक होते भारत की इस पहचान को सशक्त कर रही है स्वदेशी तक्नीक एवं विश्वस्तरिय सविधाओं से युक्त वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन वंदे भारत में गती भी है, वंदे मारत में आधुनिक्ता भी है और वंदे भारत में आत्मनिर्भर भारत का गर्ब भी है दुनिया में भारत की प्रगती और आधोनिकता के मिसाल बन चुकी वंदे भारत एक्सप्रेस को पहली बार 15 फरवरी 2019 को नई दिल्ली से वारणजी के बीच चलाया गया था देखते ही देखते इस ट्रेन की लोक प्रियता और मांग बढ़ती गई और देश भर में संचालित वंदे भारत ट्रेनों की संख्या एक्यामन तक पहुँच गई इसी क्रम को आगे बढ़ाते हुए मानने प्रधान मंत्री जी आज एक साथ तीन नई वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेनों को हरी जंडे दिखाने जा रहे हैं उत्तर प्रधेश, तमिल नाडू और करनाटक राज्यों में चलने वाली ये वंदे भारत ट्रेने मेरट सिटी को राजधानी लखनों से टेंपल सिटी मधुरै को आईटी सिटी बैंगलूरू से और चेन्नाई को नागर कोविल से जोडेंगी वंदे भारत ट्रेने वर्ल क्लास सुविधाओं से लैस है आराम दायक सीट, बहतर लाइटिंग, जीपियस आधारित पैसंजर इंफरमिशन सिस्टम, क्रत्येक सीट के नीचे चार्जिंग पॉइंट, स्वचालित दर्वाजे, एमजेंसी टॉक बैक यूनेट जैसी सुविधाएं इस ट्रेन में हैं दिव्यांग जनों के लिए वंदे भारत ट्रेन में प्रेल लिपी से युक्त, सीट हैंडल और टच फ्री टॉलेट जैसी सुविधाएं भी उपलब्द कराई गई हैं इसके साथ ही अब उत्तर प्रदेश में संचालित होने वाली वंदे भारत ट्रेनों की संख्या 10, करनाटक में 9 और तमिल नाडू में 8 हो जाएगी अब इन राजियों के निवासियों को न केवल तेज, सुगम और अधिक आरामदायक यात्रा का अलभाव मिलेगा बलकि परियाटन एवं आर्थिक सामाजिक कतिविधियां बढ़ेंगी साथ ही व्यापारियों, जात्रों और परियाटकों को विशेश लाब होगा वर्तमान में देश के 24 राजियों एवं केंद्रशासित प्रदेशों में इन ट्रेनों का संचालन हो रहा है जो 280 से अधिक जिलों को कवर कर रही है देशवासियों के बीच अत्यधिक लोकप्रिय वंदे भारत ट्रेने 35,000 से अधिक ट्रिप लगा चुकी है और इन में अब तक 3 करोड से अधिक यात्री सफर कर चुके है उच्च गती, उन्नत सुरक्षा मानक और विश्वस्तरिय सेवा के मिसाल मेकिन इंडिया वंदे भारत ट्रेने आज बन चुकी है नए भारत के नए जोश, नए उत्साह और नए उमंग की प्रतीक